हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति आपकी अपनी channel Mantra education hub always is the right way में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं individualized family service plan, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में IFSP के नाम से भी जानते हैं। हालांकि बहुत सारे बच्चे कह रहे होंगे हमने तो अभी आईपी पढ़ा था, ये IFSP क्या है? तो याद रखिए IFSP बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके सिलेबस में। IFSP अगर दे रखा है तो भी आपको पढ़ना है, इसके अलावा early intervention program कर रहे हैं तो भी आपको ये पढ़ना है, आप आइडिया एक्ट पढ़ रहे हैं तो भी आपको ये पढ़ना है, केयर ग्रुप के बारे में पढ़ रहे हैं तो भी आपको ये पढ़ना है, इवन आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपको पढ़ना है। और अगर आप सारी तैयारी कर चुके हैं, आप गवर्नमेंट जॉब तक आप अप्लाई कर चुके हैं, वहाँ आपने क्लियर कर लिया है एग्ज़ाम, तो भी आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि जब स्कूल में बच्चा आएगा तब तो आपको पता है कि मुझे आईपी बनानी है, लेकिन अगर वो केयर ग्रुप का बच्चा आ गया तो आपने को क्या करना है उसके बारे में भी पता होना चाहिए। तो चलिए आज की क्लास में हम इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन आगे की क्लास देखने से पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी इन्फॉर्मेशन अपडेट के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी जल्दी से दबा लीजिए। क्लास में लास्ट तक बने रहिएगा। किसी तरीके का कोई सजेशन हो या कोई और टॉपिक आप देखना चाहते हैं तो वो भी कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। क्लास पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आप हमें यूट्यूब की जगह और हमें आप हमें यूट्यूब के साथ साथ हमें facebook और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं और ज़्यादा अपडेट और इन्फॉर्मेशन वहाँ पर मिलती रहती है। लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है। तो चलिए बिना वक्त ज़ाया किए आज की क्लास को शुरू करते हैं। हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इंडिविजुअल Family Service Plan के बारे में कि ये क्या है और किस तरीके से ये इससे जो है आइडिया एक्ट मैंने जब बात की कैसे जुड़ा हुआ है उसके साथ। आइडिया एक्ट क्या है पहले तो ये जान लीजिए, individuals with disability education act, जिसको हम आइडिया के नाम से भी जानते हैं, यूएस का एक एक्ट है जिसके अंदर चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड के ऊपर जो है काम किया गया, उसके राइट्स के बारे में बात की गई है, उसके Education, स्पेसिफिक Education के बारे में बात की गई है। यहाँ तक कि Education जो आ, आ, दो साल से कम बच्चे हैं उनके लिए भी, दो साल से जो बीस इक्कीस साल के जो बच्चे हैं उनके लिए भी, और इवन के 21 साल के बाद जब वो वोकेशनल के लिए काम कर रहे हैं उसके लिए भी पूरी प्लानिंग जो है इसके अंदर की गई है इन बच्चों के लिए।
आइडिया एक्ट जो है चार पार्ट्स में डिवाइड है, ए बी सी डी, जिसके अंदर जो है early intervention school age service programme के बारे में जो है बात की गई है। उसमें Special education की बात की गई है, आईपी की बात की गई है, IFSP की बात की गई है, वोकेशनल ट्रेनिंग की बात की गई है। तो यहाँ पर्टिकुलर हम बात कर रहे हैं IFSP की, तो पार्ट सी जो है वो अर्ली इंटरवेंशन सर्विसेज की बात करता है, जिसके अंदर जो है ट्वेंटी बर्थ से लेकर ज़ीरो टू ट्वेंटी फोर यानी दो साल के बच्चे की बात करता है कि अर्ली इंटरवेंशन दो साल तक के बच्चों को दिया जाना चाहिए। और पार्ट बी जो है स्कूल age चिल्ड्रन के लिए है, जो तीन से इक्कीस साल तक के बच्चों के लिए है। ये जो है टोडलर या इन्फेंट जिसको हम लोग कहते हैं, इन्फेंट और टोडलर जो बच्चे हैं यानी ज़ीरो टू टू इयर्स तक के बच्चे हैं, उन्हें early intervention program जो है प्रोवाइड करने की बात की गई है। और अर्ली इंटरवेंशन जहाँ पे आ जाता है तो अर्ली इंटरवेंशन कैसे प्रोवाइड किया जाएगा, इंडिविजुअल Family Service Plan के द्वारा किया जाएगा। ये हमारा जो है आइडिया एक्ट के पार्ट सी के सब पार्ट बी सेक्शन आपका 303.20 के अंदर जो है इसके बारे में दे रखा है। साथ ही साथ आपका जो पार्ट सी का है सेक्शन 3033.340 से लेकर three point sorry three zero three point three forty five भी जो है इसी के अंदर इंक्लूड है। किस किस तरीके की सर्विसेज प्रोवाइड की जानी चाहिए उसकी डेफिनेशंस जो हैं इसी के अंदर प्रोवाइड की गई हैं। ये जो IFSP plan है वो हमारे आइडिया एक्ट में जैसे मैंने बोला है पार्ट सी के अंदर अर्ली इंटरवेंशन की बात होती है तो उसी के अंदर जो है दिया गया है। IFSP के डिफाइन जो है part C sub part B 303.20 में जो है बताई गई है। इसके अलावा पार्ट सी सेक्शन 303 3.340 से लेकर आपका 303.345 के अंदर इसकी क्या क्या इसके अंदर सर्विसेज जो हैं किस तरीके से कोऑर्डिनेशन करना चाहिए उसके बारे में पूरी तरीके से बताया गया है। हमारे IFSP जिसको हम individualised Family Service Plan के नाम से या प्रोग्राम के नाम से जानते हैं, ये एक लीगल डॉक्यूमेंट है। लीगल डॉक्यूमेंट जो इसको आइडिया एक्ट द्वारा ही बनाया गया है। ये एक प्रोफेशनल्स द्वारा इसको कंप्लीट किया जाता है और फैमिलीज़ के साथ असिस्टेंट जो फैमिलीज़ होती हैं बच्चे की, चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड की जो फैमिलीज़ होती हैं वो एज ए असिस्टेंट का काम जो है करती हैं, क्योंकि प्रोफेशनल्स जो हैं वो एक तरीके से पूरा डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, बच्चे को क्या नीड है उसके बारे में बताते हैं या क्या नीड है उसके बारे में जानेंगे, लेकिन वो जानेंगे किससे? फैमिली के जाने, फैमिली के थ्रू जानते हैं। उसकी इंफॉर्मेशन कौन देता है? फैमिली देती है। क्या बच्चे को नीड है वो फैमिलीज जो है वो बताती है, किस तरीके से वो बिहेव करता है वो फैमिलीज बताती हैं। इवन की प्रोफेशनल जो है उसे फैमिलीज को गाइड करता है कि किस तरीके से बच्चों पे काम करना है। तो पूरी तरीके से प्रोफेशनल उस पर जो है डॉक्यूमेंटेशन करता है, प्लानिंग करता है, लेकिन फैमिली जो है वो काम करती है, एक तरीके से असिस्ट जो है वो उस चीज़ को करती है। और ये जो पर्टिकुलर IFSP plan है चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड के लिए है बर्थ टू टू और थ्री ईयर। अभी हमने बात की birth to two year, idea act के अंदर जो लिखा हुआ है बर्थ टू टू यानी आपका चौबीस मंथ्स के लिए है, दो साल तक के लिए, लेकिन यहाँ पे टू टू थ्री क्यों दे रखा है, रीज़न बता देती हूँ। क्योंकि आइडिया एक्ट के अंदर जो है दो साल तक के लिए बच्चों के लिए IFSP plan जो है वो किया जाता है और आईईपी जो है तीन साल से स्टार्ट है इक्कीस साल तक के बच्चों पे। अब ये दो से तीन साल के जो बच्चे बीच में हैं वो कहाँ जाएंगे? वो I S IFSP में जाएंगे या आईईपी में जाएंगे, वो चीज़ें क्लियर नहीं हैं। तो जनरली जब हम अर्ली इंटरवेंशन पढ़ते हैं तो अर्ली इंटरवेंशन की जो age हम लोग बात करते हैं तीन साल तक की करते हैं। तो इसलिए जो है यहाँ कंसीडर किया गया है कि IFSP plan भी जो है ज़ीरो टू टू या थ्री ईयर के बच्चों के लिए बनाया जाता है। इसमें जो है डॉक्यूमेंटेशन पूरी तरीके से किया जाता है, फैमिली सेंटर रहती है, चेंजेस किए जाते हैं बच्चे के इन्वायरमेंट के अंदर, बच्चे के इंस्ट्रक्शंस के अंदर, बच्चे के जो भी आसपास इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके अंदर जो है चेंजेस किए जाते हैं और पूरी प्लानिंग के साथ ये काम किया जाता है। पूरे गोल जो है वो ढूंढे जाते हैं या बच्चों के सेलेक्ट किए जाते हैं, कह सकते हैं कि सिलेक्ट किए जाते हैं, उस पर पूरे सिस्टमेटिक तरीके से काम किया जाता है और सिस्टमेटिक तरीके से पूरी तरीके से जब काम हो जाता है तो उसी तरीके से इवैल्यूएशन भी किया जाता है। और पूरा ये जो है ओरली नहीं चलता है, पूरा हर चीज़ एक एक चीज़ जो है वो डॉक्यूमेंटेशन के साथ चलती है। प्लानिंग से लेकर प्लानिंग से भी अगर मैं बात करूं उससे भी पहले कि क्या असेस किया, ऑब्जर्वेशन किया, क्या असेस किया, देन क्या गोल किए, फिर इम्प्लीमेंटेशन, देन इवैल्यूएशन, फिर उसका रिजल्ट रिपोर्ट, वो सारी चीज़ें जो है इकट्ठी होके बाइंड होके एक डॉक्यूमेंटेशन जो है वो बहुत ज़रूरी है इसके अंदर, वही उसको जो है लीगल बनाती है।
Individualized family service plan क्या है? जैसे अभी हमने पहले भी पढ़ा कि हमने IFSP, जिसको हम Individualized Family Service Plan के नाम से जानते हैं, ये एक लीगल डॉक्यूमेंट है जो आइडिया एक्ट इसको लीगल बनाता है और ये जो है फैमिली की और बच्चे की स्ट्रेंथ को बढ़ाने का काम करता है, उसी के ऊपर पूरी तरीके से बेस्ड होता है। Early intervention program है, एक तरीके की early intervention service जो है इसी के द्वारा प्रोवाइड करवाई जाती हैं। इन्फेंट या टोडलर जो बच्चे होते हैं ये उनके लिए है जिनमें इन्फेंट या टोडलर बच्चों में किसी तरीके की डिसेबिलिटीज़ पाई जा रही है, डेवलपमेंट डिले जो है वो पाया जा रहा है, या कह सकते हैं फैमिलीज जो है उन्हें पूरी तरीके से समझ नहीं पा रही है या उन पे सही तरीके से काम नहीं कर पा रही है। ऐसे बच्चे जिनको किसी तरीके की नीड है, डेवलपमेंट डिले हो रहा है, उनके लिए जो है ये प्लान बहुत अच्छा है। और आ, कह सकते हैं जो बच्चे रिस्क फैक्टर पे हैं, डेवलपमेंट रिस्क फैक्टर पे, या यानी कह सकते हैं पूरी तरीके से डिसेबिलिटी अभी हुई नहीं है लेकिन उन्हें रिस्क फैक्टर है, जिसको चांस है उनको आगे डिसेबिलिटी होने का या किसी तरीके की डिसीज़ होने का, तो उन्हें भी early intervention सर्विसेज जो है प्रोवाइड करवाई जाती है, जिसके अंदर IFSP प्लान बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। SP बनाने का पर्पस है जो चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड हैं उनकी ज़रूरतों को आइडेंटिफाई करना और उनके रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज या उनको प्रोवाइड करना, कह सकते हैं कि फैमिली को उनकी केयर करने के लिए सपोर्ट करना, रिसोर्सेज अवेलेबल करा के भी कह सकते हैं कि उनको आइडेंटिफाई करके और उनको रिसोर्सेज प्रोवाइड करके जो है फैमिली की हेल्प करना। इसके अलावा जो है सेकंड हमारा कह सकते हैं कि क्या है, Ongoing support is provide to parents. माता पिता को लगातार जब भी कभी किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो उनको सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड टाइम टू टाइम करते रहना। नेक्स्ट है जो फैमिली सर्विसेज प्रोग्राम है, ये Individualized Family Service प्रोग्राम नाम से है कि इंडिविजुअल है, हर पर्सन के लिए अलग प्लानिंग की जाएगी। तो ये जो है हमारा जो service प्रोग्राम है ये फैमिली और चाइल्ड सेंटर बेस्ड है, यानी यहाँ पर जो है बच्चे को ध्यान में रखकर और फैमिली की नीड्स को ध्यान में रख के, फैमिली के स्टेटस को ध्यान में रखते हुए, फैमिली का इन्वायरमेंट को ध्यान में रख के, चाइल्ड की चीज़ों को, ज़रूरतों को ध्यान में रख के जो है पूरी तरीके से ए, जो है ये प्लानिंग की जाती है। साथ ही इंटरडिसिप्लिनरी टीम अप्रोच का यूज़ किया जाता है।
फैमिली मेंबर जो है वो भी इस टीम का पूरे तरीके से हिस्सा होते हैं। आ, आ, चाहे स्टार्टिंग से लेकर इवैल्यूएशन तक जो है फैमिली मेंबर का पूरा सपोर्ट चाहिए होता है। बिना उनके जो है पॉसिबल नहीं है ये प्रोग्राम का सक्सेस होना, अच्छे से उस पर काम करना। तो कह सकते हैं कि फैमिली जो है एक आ, सबसे इम्पोर्टेंट जो है टीम मेंबर है इस IFSP प्रोग्राम का। इसके अलावा जो हम कह सकते हैं next, a service coordinator appointed to manage services. यहाँ पे कोऑर्डिनेटर क्या है, जो भी IFSP प्लान जो है वो बना रहा है वो कोऑर्डिनेटर है, वो सर्विसेज बच्चे की नीड को दिमाग में रखते हुए जो है उसको प्लान करता है और सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए अपॉइंट करता है कि इसको स्पीच थेरेपी की ज़रूरत है, इसको Special education की ज़रूरत है या इसको ऑक्यूपेशन थेरेपी की ज़रूरत है, कौन सी चीज़ों की उसको ज़रूरत है वो अपॉइंट करता है और वो उस चीज़ को मैनेज करने के लिए पेरेंट्स को जो है बताता है। नेक्स्ट जो है हमारा parents may serve and be trained in the capacity. यहाँ पर जो है पेरेंट्स जो है पहले भी बता चुकी हूँ, छोटा बच्चा है आपके साथ पूरा दिन नहीं रहता है, तो हम पेरेंट्स को जो है गाइड करते हैं कि किस तरीके से आपको काम करना है, किस तरीके से आपको बच्चे को ओ, कैसे कैसे उसको सिखाना है। तो पेरेंट्स को जो है वो ट्रेंड किया जाता है इस सर्विसेज के लिए और आगे जो है वो बच्चे को जो है वो ट्रेंड करते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट और लास्ट जो है इस पेज पर specific steps are in place to transition the child to the next intervention program. यहाँ पर जो है बच्चे के इंटरवेंशन प्रोग्राम बनाया जाता है और उसके लिए नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, उसका एक स्टेप से दूसरे स्टेप की तरफ उसे आगे बढ़ाया जाता है। एक इंटरवेंशन प्रोग्राम चलाया, देन उसका जो गोल अचीव हुआ तो फिर नेक्स्ट इंटरवेंशन जो है प्रोग्राम चलाया जाता है। तो ये कंटिन्यू एक प्रोसेस की तरह काम करता है। हम नेक्स्ट बात करते हैं पेरेंट्स के रोल की इन IFSP. अब जब हम बार बार कह रहे हैं कि पेरेंट्स के बगैर IFSP नहीं है, टीम के मेंबर हैं, बहुत इम्पॉर्टेंट है मेंबर हैं, तो हमें ज़रूरत है उसके रोल की जानने की कि क्या उनका रोल है, क्यों उनका इतना बड़ा अहम रोल है इसके अंदर, तो वो जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला तो पेरेंट्स बहुत अच्छे से अपने बच्चों को जानते हैं। पेरेंट जो है अधिकतर कहते हैं बच्चे जो है पेरेंट्स के पास रहते हैं या प्राइमरी केयर गिवर भी आप कह सकते हैं उनके पास जो है रहता है, तो वो उसकी हर छोटी से छोटी चीज़ जो है वो जानते हैं, वो कब हंसा, वो कब बोला, कब उसने पहली बार स्माइल करी, ये क्या वो दूसरों के पास जाना पसंद करता है, इंटरेक्शन करता है, गोद में जाता है, किस तरीके से उठता है, किस तरीके से बैठता है, खाता कैसे, पीता कैसे, वो सारी इंफॉर्मेशन सही जो है वो पेरेंट्स के पास होती है। एक जो भी इस IFSP को प्रोफेशनल बना रहा है तो वो छोटी सी विजिट बच्चे के साथ इंटरेक्शन करके वो सारी चीज़ों को सही तरीके से नहीं समझता, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चा अननोन पर्सन को देखकर सही तरीके से रिएक्ट ही नहीं करता, जितना उसको जो आता है वो उस तरीके से रिएक्ट ही नहीं करता है। तो वो पॉसिबल नहीं है कि वो सारी इंफॉर्मेशन जो है कलेक्ट करे और सही तरीके से कलेक्ट कर पाता है, तो इसलिए भी पेरेंट्स का रोल ज़रूरी है। सबसे पहले जो पेरेंट्स का रोल आता है वो है अपने बारे में, अपने बच्चे के बारे में जो है इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना और सही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना कि उसको क्या पसंद है, उसको टॉय जो है पसंद है या नहीं है, या कौन सा टॉय पसंद है, कौन लोग उसे पसंद आते हैं, किसके पास वो जाना पसंद करता है, वो किससे दूर रहता है, किसके पास आने से वो रोता है, वो कब उठा, कब बैठा, कब चला, वो कब स्माइल पास करी। अगर आपको लग रहा है कि कहाँ ट्रबल है, कहाँ उसको दिक्कतें आ रही हैं, तो वो पूरी तरीके से शेयर करें कि उसे खाने में दिक्कत है, उसे सोने में दिक्कत है। किसी तरीके से झिझके नहीं। क्या जो भी आपका जो कोऑर्डिनेटर होगा उसका, जो कोऑर्डिनेट कर रहा है उसको या जो आपके असिस्ट कर रहा है, तो उससे सारी चीज़ें सही तरीके से शेयर करें। शर्माने की ज़रूरत नहीं है, झिझकने की ज़रूरत नहीं है। अगर बच्चे का सही फ्यूचर अगर देख रहे हैं, सही प्लानिंग आप चाहते हैं, तो पेरेंट्स की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो सारी इंफॉर्मेशन जो है प्रोवाइड करे और सही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे। सही इंटरवेंशन प्रोग्राम या सही प्लानिंग तभी हो पाएगी जब इंफॉर्मेशन सही और पूरी उसको मिलेगी। नेक्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी या रोल कह सकते हैं पेरेंट्स का कि उसको बच्चे को नई नई चीज़ें सीखने के लिए अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करी जाए। ऐसे नहीं है कि बच्चे को हमेशा सेफ जोन में ही रखना चाहिए, उसको नई चीज़ें सिखाने के लिए अपॉर्चुनिटी ही नहीं देनी चाहिए। अगर आप कोई न्यू स्किल सिखा रहे हैं बच्चे को, डेली लाइफ से रिलेटेड अगर कोई स्किल सिखा रहे हैं, तो उसे कि डिफरेंट डिफरेंट इन्वायरमेंट में उसे सिखाई जाए, उसके लिए ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाए ताकि वो उस चीज़ को एक्सप्लोर कर सके, चीज़ों को लर्न कर सके।
उसे ऐसी एक्टिविटीज़ के अंदर इन्वॉल्व किया जाए जिसके अंदर अदर फैमिली मेंबर जो है या अदर लोग भी जो है उसे इन्वॉल्व किया जाए, ताकि उनसे भी वो चीज़ें नई नई दूसरों से चीज़ें सीखे और उस चीज़ को इंजॉय कर सके। पेरेंट्स का रोल जो है यहाँ पर चीज़ों को, बच्चों को नई नई चीज़ें सिखाना और साथ ही में बच्चों के लिए इन्वायरमेंट क्रिएट करना और बच्चों के लिए डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ जो है प्रोवाइड करना जो है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। नेक्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि early intervention program या IFSP प्लान जब बनाई जा रहा है तो उसके लिए टीम जो जब सेलेक्ट की जा रही है तो उसमें उनका बहुत बड़ा रोल रहता है कि पेरेंट्स को बताना, पेरेंट्स का बताना कि एक कोऑर्डिनेटर को या प्रोफेशनल को कि पेरेंट्स की को क्या लगता है कि बच्चे के लिए क्या इम्पोर्टेंट है, वो क्या फील करते हैं, उनको क्या लगता है कि उसको किस चीज़ों की नीड है, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है टीम बनाई जाती है। तो पूरी तरीके से अपनी रोल को जो पेरेंट्स को पूरा निभाना बहुत ज़रूरी है इसके लिए। इसके बाद जो है क्या आउटकम निकल के आ रहा है, वो उनके लिए मीनिंगफुल है या नहीं है, उस चीज़ के लिए वो एग्री है या नहीं है, चाइल्ड के लिए वो मीनिंगफुल है या नहीं है, उन चीज़ों की ये जो है उसके लिए भी पूरी तरीके से पेरेंट्स रिस्पॉन्सिबल रहते हैं। साथ ही में ये बताना भी बहुत ज़रूरी है कि पेरेंट्स जो हैं किस तरीके के इन्वायरमेंट में है, क्या वो उस सर्विसेज को प्रोवाइड कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, सही इन्फॉर्मेशन पता तो लगे कि जो प्रोफेशनल्स हैं, जो टीम जो कोऑर्डिनेट कर रहा है तो वो बता दे कि ये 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 नीड है, मुझे स्पीच थेरेपी भी करवानी है, ये भी करवानी है। उसने कंसल्टेंट भी बता दिया कि आप इसके पास चले जाओ, स्पीच थेरेपी हो जाएगी, इस पे बाद चले जाओ ऑक्यूपेशन थेरेपी हो जाएगी, दो दिन इधर चले जाओ, दो, लेकिन आपने तो अपना बताया ही नहीं कि आप उसे अफोर्ड कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। आपने ये बताया ही नहीं कि आप उतना टाइम दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे, या आप उसको लेकर जा पाएंगे या नहीं जा पाएंगे, वो आपके घर से कितना दूर है। ये सारी चीज़ें जब तक आप शेयर नहीं करेंगे तो सही टीम मेंबर नहीं बन पाएंगे या सही टीम जो है वो नहीं क्रिएट हो पाएगी। तो पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि टीम बनाते वक्त सारी कंडीशंस को जो है वो सामने रखें। कह सकते हैं इसलिए ही अच्छी फैमिली जो फैमिली सर्विसेज तभी प्रोवाइड हो पाएंगी, फैमिली की नीड्स को आइडेंटिफाई भी करना उतना ही ज़रूरी है जितना बच्चे की नीड को आइडेंटिफाई करना। और उसके लिए जो है पूरी तरीके से पेरेंट्स का जो है रोल पूरा रहता है, तभी ही जो है सामने वाला समझ पाएगा कि फैमिली की क्या नीड है। क्योंकि बच्चा तो सामने आया तो हो सकता है बच्चा जब सामने आ रहा है तो उसकी कुछ चीज़ें जो है प्रोफेशनल्स को समझ में आ जाए, लेकिन फैमिली तो सारी सामने नहीं आई है ना, फैमिली की कंडीशन तो सामने सारी नहीं आई, तो वो कैसे पता लगेगी जब तक पेरेंट्स खुद नहीं बताएंगे। नेक्स्ट सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है, इम्पॉर्टेंट सभी है लेकिन ये और भी कहीं ज़्यादा है। आपने सही इन्फॉर्मेशन तो दे दी, आपने टीम मेंबर्स भी बना दिए, लेकिन जब इंटरवेंशन की बारी आती है, जब प्रोफेशनल्स ने एक प्लानिंग कर दी और उस पर काम करना जब शुरू कर दिया, तो जब आपको बोला जा रहा है इंगेज होने के लिए उसके साथ, तब आप उस टीम में, में, में होते हुए भी आप टाइम नहीं दे पा रहे हैं, तो वो इंटरवेंशन बिल्कुल बेकार है। तो जो उससे पहले जो सारी प्लानिंग की है वो भी सारी खराब हो जाएगी जब तक आप पूरी तरीके से इंगेज नहीं होंगे, उस चीज़ को एंजॉय नहीं करेंगे। जब कोई विजिटर जो है, विजिटर यानी जो भी आप देख रहा है प्रोफेशनल इसको IFSP प्लान को कोई स्पेशल एजुकेटर देख रहा है या आ, कोई Social वर्कर देख रहा है, जो भी इसको कोई भी प्रोफेशनल देख रहा है, जब वो विजिट के लिए आ रहा है और विजिट के दौरान जो भी काम कर रहा है उस बच्चे के साथ, उस दौरान आपको उस एक्टिविटी में पूरी तरीके से पार्ट लेना है, उसे जो है देखना है किस तरीके से करवा रहे हैं, क्योंकि वो तो आधे घंटे का या घंटे का सेशन लेकर चला जाएगा, लेकिन पूरा दिन आपने उसके साथ रहना है। फिर जब वो वो ऐसे ही एक्टिविटी नहीं करेगा, बार बार नहीं करेगा, तो वो नहीं सीख पाएगा। तो उसे सिखाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। तो आप उसे तभी सिखा पाओगे जब आपको पता है कि जो विजिटर है वो किस तरीके से एक जो है आपके बच्चे को काम करा रहा है, किस तरीके से जो है वो उस नई स्किल्स को सिखाता है। तो आपको उसे सीखना ज़रूरी है। आपको उसके लिए आपको सीखने के लिए जो है आपको क्वेश्चनिंग करनी ज़रूरी है कि क्या हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, आगे स्टेप आपको क्या लेना है, आपको कैसे करवाना है, आपके पीछे मैं प्रैक्टिस किस तरीके से करवाऊं। तो ये सारी चीज़ें जो है आपके पार्ट लेना बहुत ज़रूरी है। तो आप उसको जब तक खुद से इंजॉय भी नहीं करेंगे तब तक आप उसको पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाएंगे। तो आपको भी पूरी तरीके से यानी पेरेंट्स को पूरी तरीके से इंगेज होना है, चीज़ों को सीखना है और फिर बच्चे को करवाना है। तो ये चीज़ जो है, ये रोल जो है पेरेंट्स के बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है।
यहाँ पर IFSP का प्रोसेस दे रखा है कि किस तरीके से IFSP काम करता है। सबसे पहले रेफरल होता है कि ये बच्चे को जो है IFSP प्रोग्राम की ज़रूरत है, तो इसे एक कोऑर्डिनेटर जो है असाइन किया जाता है। फिर असाइन करके जो है IFSP डेवलपमेंट की मीटिंग्स होती है। फिर उसके लिए टीम जो है वो पिक की जाती है और उसे असेस या इवेल्युएट करती है। फिर जो सारी इंफॉर्मेशन होती है वो फैमिलीज को के साथ शेयर होती है। उसके बाद जब वो एलिजिबल होते हैं उस चीज़ के लिए तो उसे जो है फिर दोबारा IFSP की मीटिंग होती है। अगर नहीं होते हैं तो उसे कम्युनिटी प्रोग्राम के लिए रेफर किया जाता है। अगर एफएसपी IFSP की जो मीटिंग होती है उसके अंदर प्लान किया जाता है कि किस तरीके से काम किया जाएगा, कैसे काम किया जाएगा, क्योंकि टीम वर्क इसके अंदर काम होता है। IFSP जो होता है जब टीम वर्क अपना रेडी कर लेता है प्लानिंग, तो वो जो भी सर्विसेज प्लान की गई हैं वो जो है शुरू हो जाती है, या ये कह सकते हैं इंटरवेंशन प्रोग्राम जो है वो शुरू हो जाता है, या IFSP प्लान जो है वो उस पर काम होना शुरू हो जाता है। उम्मीद करती हूँ कि आज की क्लास जो है IFSP को समझने में आपको पूरी तरीके से हेल्प करेगी। अगर आपके किसी तरीके के क्वेश्चंस हैं या Queries है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं ज़रूर दूर करूँगी। जाने से पहले अगर क्लास समझ में आई है, पसंद आई है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए, अपडेट के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी जल्दी से दबा दीजिए। आप हमें facebook और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया है, वहाँ पे इससे अलग और हटके इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहती है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। एक बार फिर से हाजिर होंगी एक नई टॉपिक के साथ, एक नई अपडेट के साथ। नमस्ते, शुक्रिया।